बंगाल से आलू नहीं जा पा रहा है और इसा विहार जरकंड आसाम चितिसकर अंदरप्रदिस से शीराज में जिसके कारण इन स्टेट्स में रिटेल बजर में बर रहा है आलू का भाव और साथी साथ बर रहा है बंगाल की आलू का स्टॉक बरी नुकसान में ढूपकी लगा रहा है बंगाल की आलू किसान और आलू वैपारिया लेकिन इनके लिए कौन सोचता है कोई नहीं सोचता बंगाल की किसान और वैपारियों के लिए नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं इंडिया पटेटो हिंदी फिर से हर्ताल शुरू कर रहे हैं बंगाल की आलू वैपारिया ने जल्द से जल्द बस्चि मंगाल की सरकार को बॉर्डर खोलना होगा यही मैसेज देना चाहता है वैपारी लोग सरकार को जिसके कारण काल से बस्चि मंगाल की मालदा जिले की वैपारिया और किसानों ने शुरू कर दिया है हर्ताल लेकिन पूरे बस्चि मंगाल पे फिलहाल आलू का काम चल रहा है कब से स्ट्राइक करेगा बंगाल की समीती ये तो बस अभी देखने की बात है चले दोस्तो मालदा जिले की स्ट्राइक के बारे में अवे हम बात करेंगे मालदा जिले की आटपाइल मुकाम की जाने माने आलू वैपारी शाहिन्षा शेक जी से उनसे जानेंगे बरतमान पे मालदा चिले में आलू का, आलू बैपारियों का और खुद किसानों का क्या स्थिती है दोस्तों इस वीडियो को थूम दामशे शर कीजिए और चैनल में अगर आप नया है तो बंगाल और यूपी का हर दिन का आलू का सही जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और फेस्बूक पेज को फॉलो कीजिए पस्ची मंगल से आलू दूस्टी स्टेट में नहीं जा पा रहा है जैसे और इस सब्सक्राइब करना क्यों चालू कर दिया फिर से ओल्ली माला जिले में है और देखिए हम लोगा यहां का दो जा बी है यहां से जो हम लोग का आलू जा रहा था जारखन विहार आसाम इस संग my महिना धर से जो एक महिना से जो चल रहा है अलू उन्ने का पास नहीं अगला पाइसा नहीं आ रहा है इससे हम लोग का जो बेपार का जहें बहुत नीचे आ रहा है और एक बात है जो हम लोग अभी जो चासी से जो बॉण खड़ीद रहे है किसान से जो बॉण खड़ीद रह पिछले महीने पे भी आप लोगों ने स्टेट वाइस आंदोलन शुरू किया था श्ट्राइक किया और और भी बहुत सारी कारेकरिम किये आप लोगों ने तो फिर से आप लोगों को ऐसा सिधाउंत में आना परा सिर्फ माल्दाजीले में लेकिन पूरे बंगाल में अभी अ थोक हम लोक का जोOOOO उतना हए जो आच एतना फ़ाह था हमित आपचा केपने कोने सब्सक्राइब तो बरतवान पे उन मुकामों पे कॉंसिस्टेट से अलू जा रहा है जैसे और इस सा भीहार जरकंडा सामें इन मुकामों पे जा पर सब्सक्राइब उन सब मुकानों में यूपी दखल कर लिया है अच्छा तो यह जो बिहार जरकंडा है यहां पे खुले बजार में रीटेल मार्केटों में आलू का भाव क्या कितनी है थोड़ी न्यूज है कुछ न्यूज है मतलब रीटेल या होलसेल यह आपका खुजरा भी किरा है पाव क्या लगता है कि यह स्टाइक करने के बाद फिर सरकार ने कुछ सिधान्त लेगा कि यह बौर्डर में आलू का गारी एक स्टेट से दूसरी स्टेट जा पाएगा से कदेखें हम लोगा जो लूटाइव करने के लिए जो जोगोर्डर जो सिल कर दिया है इस सरकार जो हम लोगा यहां के मले बंगाल में कम से कम सब्सक्राइब करें तो यह जो सब्सक्राइब करें इसको तो बेचना चाहिए ना यह अगर दूसरे राज्य में यह सब्सक्राइब नहीं जाएगा तो फेल देना होगा इसलिए जो है हम लोग का जो सरकार बार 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 सरकार से भी नदी कर रहा है जो जो बॉर्डर को खोल देना चाहिए तो मतलब अंदोलन शुरू हो गया है और इसा में लोग पागल हो गया है बंगाल से आलू नहीं जा रहा है इसके कारण मैंने देखा कुछ योश चैनल पर देखिए अम लोग तयार है आलू तो तयार है किसान लोग यतिवरी करते है उनसे आलू खरिद के आप जैसे वैपारी लोग आलू को स्टॉक करते है और टाइम टू टाइम आलू खुद की स्टेट और दूसरी स्टेट पे बिक्री करते है लेकिन इस जगा में इस वक्त रुकावट लग गया है ये रुकावट कब खुलेगा लगता है कि हमारी जो अगर खोल देगा तो हम लोग का जो परसी बंगाल का जो अर्थ पर वस्ता है इसमें ठीक ठाख हो जाएगा ना तो यह जो पुजिशन चल रहा तो आलू का जो पुजिशन है आलू में जितना किसान वेपाड़ी जो लोग को डिश्टोर माली के नेवर है इसमें क्या हो ग पंगाल में अगर स्टाइक श्रू हो गया फिट से आलू का तो क्या यूपी का या फिर दूसरी स्टेट का कुछ मुनाफा होगा आपको क्या लगता है यूपी तो यूपी मालीजिये 100% मालीजिये यूपी पूरा मुनाफा ले लेगा लेकिन यूपी से आलू उन जगाव में सप्लाई हो जाएगा लेकिन इससे तो परश्ची मंगाल में अगले साल खेतिवारी में भी कुछ घाटा हो जाएगा ना जो किसान तो इसे में घाटे चल रहा था जी दो हजाग के माशना में puzz July 21 अभी का जो फुटी सन अगी आ गाया जो तीन शाल का नुकसान सबखान से इस सुटक का घमप्राइब भेती नीजिंम गर्मंगें 202 उन설ी देखिए बेचुप कर दो 1य curly 20 Ą को अब हो पन्हें देखिए 1001 डिए ize … सब्सक्रिम टमी मी देखिए 704 के लाश्ट में तक सब्सक्राइब भर्या की को सोटका में विका था दो हजार थेएस में 370-80 टका का बॉंड वो लास्ट में विका था दो सोटका भी का था इस बार कुछ फाइदा हो रहा है तो मानली जिए वो तीनों साल को अगर यह कि यह तो चैली कीजिए तो इतना फाइदा हो रहा है नुक्साने हो रहा है और इस साल कुछ फाइसा बन रहा है तो देख लें हम लोग का फरकार जो है क्या होता है फिलाल अभी बरतमान में आपकी मालदा चिले में टोटल बंदी है आलू का काल से आप लोग स्ट्राइक कर रहे हैं जी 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 मतलब कोल्ड खुला है लेकिन क कोई ब्रपाडी आलू नहीं निकाल रहा है यह आले पाइडी नहीं हो रहा है मार्केट में रिलीज मी नहीं हो रहा है पिछले महिने में अप्रोक्सली कितनी परसंट अलू की निकासी हुई थी टोटल मालदा चिले में पिछले महिने आम लोग का यहां माली है बारा परसं है कि टोटल टोटल बें आपका 35% तरट्टी पैरसंट कि साइनश सी देखते है क्या होता है हम तो जरूर करेंगे कि जल सर जल्द इया अलू का जो सेवसा है बंगाल मा यह ठीक हो जाए बस आप आप लोग पहले जैसे अलू भेजते थे वैसा ही आप लोग अलू भेज पहें धैंक यू धन्नवाद धन्नवाद धन्नवाद